एंखिरकार खत्म में भारत के तिहास में एक और अध्याय जुड़ा रामलाखी प्रतिबा की प्राण प्रतिष्था के साथ ही आयोधिया में तिहास रचा गया, प्राण प्रतिष्थाके लिए राम मंदिर परिशर में राम भक्तों का जमावडा लगा, देश विदेश प्रधालू पहुंचे। दोपहर 12 बजकर 29 मिनट में रामलला की प्रान प्रतिष्ठा की गई। वहीं दूसरा स्लाट दोपहर 2 बजे से श्राम 7 बजे तक का है। इसके साथ ही मंदिर में जागरन और श्रिंगार आरति का समय सुबह सारे 6 बजे का होगा। इस आरति में शामिल होने के लिए एक दिन पहले बुकिंग करानी होगी। इसी तरह संद्य आर्थी का समय श्राम साथ बजीर का रखा गया है। इसके बुकिंग दर्शन के दिन ही की जा सकती है। ट्रस्ट की वेबसाइट के अनुसार राम मंदिर में आर्थी की समय दर्शन के लिए पहुचने वाले श्रधालवों को पास बनवाना जरूरी है। इसके लिए कैम आफिस में अपनी आईड़ी देनी होगी। बहुत सुद्ध ढंक से हुआ। और बहुत समय से प्रधान-मंति ठीक समय से आए। जैसा जो ती सी यह ने निकाला था समय केतने समय से काज्प्रारम होगा। प्रण पतिष्टा का जो बहुत है उत्तम महर्द रही। उसी मुहरत में प्रधानमंती जी पहुंचे और काज करम जो प्रान्पतिष्टा का प्रारम हुआ, बड़े सांती धंक से और बिथ विदान से राम लदा की प्रान्पतिष्टा संपन हो गई है, और उसमें जिस परकार से काज हुआ है, वो अपने आप में बहुत बिलक्षण और अधुती है क्योंकि भगवान राम को इस प्रानपदिष्ठा में जो लोगों का शिनेह मिला इतना जनता इतने भक्त उबन पड़े हैं पूरे जुद्ध्या में जिसकी करना किया नहीं आ सकता है इसने इसी पता चलता कि राम भक्तों में सरद्धा और विश्वास कितना है वो है इसी प्रानपदिष्ठा के अंसर पर जिस प्रकार से लोग आए आने के बाद में उन्होंने इसा जोग दिया और संतों ने भी बहुत से संतिहां आए और सबका दर्शन जो है ब कल से सुरू होगा